जापान बहुत जल्द ही दुनिया का पहला लकड़ी का सैटेलाइट यानी वुडन सैटेलाइट को लॉन्च करने वाला है। और ये जैसे यहाँ पर एक्सपेरिमेंट तैयार होगा और ये काम पूरी तरह से इंप्लीमेंट होगा तो दोस्तों एक बहुत बड़ा गेम चेंजर भी ये होने वाला है। मैं आपको इसके बारे में भी हर एक इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले इस सैटेलाइट का नाम क्या रखा गया है, तो नाम है लिग्नोसेट। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज़ एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, specially GS paper number three science and technology के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो क्वेश्चन बन सकता है इग्नोसेट हाल ही में न्यूज़ में था, ये क्या है? तो ये दुनिया का पहला वुडन सैटेलाइट, ठीक है। तो दुनिया का पहला वुडन सैटेलाइट आपको ये देखने को मिलेगा लिग्नोसेट। इसके अंदर में कौन सा मटेरियल यूज़ किया गया है, क्योंकि लकड़ी का तैयार किया है तो ऐसी कौन सी लकड़ी है दोस्तों? तो अभी जो सैटेलाइट तैयार हुआ है वो मैग्नोलिया नाम की लकड़ी से तैयार किया गया और इस मैग्नोलिया को जापानीज के अंदर में हुनोकी के नाम से जानते हैं। ये लकड़ी कहीं ना कहीं बहुत मजबूत मानी जाती है, स्टेबल मानी जाती है। जो हमारी अंतरिक्ष की कंडीशन है उस कंडीशन को ये मात दे सकती है, है ना। तो ये सारे फीचर्स ऑब्वियस सी बात है सबसे पहले चेक किए जाएंगे और इसमें ही हम कुछ और लकड़ी की टेस्टिंग भी करने वाले हैं। होगा ये कि दोस्तों आने वाले समय पर तीन लकड़ियां और हैं जो कि यहाँ कहीं ना कहीं स्पेस के अंदर में सबसे बेहतरीन साबित हुई हैं। एक है अर्मेंस बर्च, दूसरी है यहाँ पर जापानीज चेरी और तीसरी है मैग्नोलिया बोवेट। तो अभी के लिए दोस्तों मैग्नोलिया वाली लकड़ी का यूज़ किया गया है इस प्रोजेक्ट के अंदर में, ध्यान रखना। ये सैटेलाइट जो तैयार किया गया है लकड़ी का, वैसे ऐसा नहीं है कि बहुत बड़े साइज़ का है, जैसे आप नॉर्मली देखते हो सैटेलाइट जो बनते हैं बहुत बड़े बड़े साइज़ के भी होते हैं। ये सैटेलाइट छोटा सा है, जो कॉफ़ी का मग होता है, एक कप होता है बेसिकली, उसके बराबर सैटेलाइट को रेडी किया गया, क्योंकि अभी हमारी प्रॉपर टेस्टिंग हो रही है। उसके बाद हमें अभी बहुत कुछ करना बाकी है। अभी एक बार ये सक्सेसफुली इंप्लीमेंट हो जाए, हम देख सकें कैसा इम्पैक्ट रहता है इसका, लकड़ी किस तरीके से काम कर पाती है, उसके बाद हम इसको बड़े लेवल पर इम्प्लीमेंट करेंगे। अब यहीं पर एक और क्वेश्चन दिमाग में आएगा, जब कहानी अच्छी खासी चल रही है, हम आराम से सैटेलाइट्स को लॉन्च कर रहे हैं, तो फिर यहाँ पे लकड़ी के सैटेलाइट को लॉन्च करने की ज़रूरत हमें क्यों पड़ गई? उसके पीछे के दोस्तों कई सारे रीजंस हैं। अब रीज़न नंबर वन अगर आप देखोगे तो हमारे अंतरिक्ष के अंदर जो स्पेस जंक है बेसिकली, या कह सकते हो स्पेस डेबरी बोलते हैं उसको, यानी अंतरिक्ष का कचरा जो है वो लगातार बढ़ता चले जा रहा है। अब होता दोस्तों यहाँ पर यह है कि देखो पिछले पचास सालों में हम लोगों का जो सैटेलाइट लॉन्च करने का स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। दुनिया भर की कंट्रीज़ लगातार सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में लॉन्च कर रही हैं। अब जो सैटेलाइट लॉन्च हो रही है उसकी एक लाइफ तो होगी ना, दस साल, पंद्रह साल या मैक्सिमम बीस साल या पच्चीस साल। उस समय के बाद में वो जो सैटेलाइट है वो ख़राब हो जाएगा। अब उस सैटेलाइट में एल्यूमिनियम वगैरह का यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं। अब ख़राब होने के बाद में, टूटने के बाद में दोस्तों उस सैटेलाइट का सारा जो कचरा है, बोल्ट्स हैं या एल्यूमिनियम वगैरह के जो भी यहाँ पर चीज़ें हैं, वो सब अंतरिक्ष में तैरती रहती है।
ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, वही जो जंक है स्पेस का उसको मैनेज करना है और वो हम लोग अपने इस वुडन सैटेलाइट से कर पाएंगे। अभी मैं इसके पीछे के और डिटेल्स भी आपको बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों आपको पता है स्पेस में क्या है, वैक्यूम है। अब वैक्यूम होने की वजह से जो लकड़ी हम भेजेंगे, लकड़ी ना तो वहां पे गलेगी ना ही सड़ेगी, सिंपल सी बात है। और अगर हम यहाँ पर इन वाले सैटेलाइट्स की बात करते हैं, जब ये कचरा इकट्ठा होता जा रहा है, ये पृथ्वी के आगे आगे पीछे स्पेशली कह सकते हो पूरी तरह से कचरा जमा रहा है। और ऐसे ये रिपोर्ट्स आपने देखी होंगी कि आने वाले समय में जो हमारी पृथ्वी है उसके आसपास इस तरीके का एक बहुत बड़ा छल्ला नजर आएगा, हमारी पृथ्वी ऐसी दिखाई पड़ेगी। कहोगे देखने में तो खूबसूरत लग रही है, क्या दिक्कत है? तो दोस्तों यहाँ पर बस खाली आपको ये ना जो आर्टिफिशियल इमेज नजर आ रही है इसमें खूबसूरत लग रही है। अगर हम इसका रियल इमेज देखेंगे कैसी नजर आएगी तो दोस्तों वो ऐसा कुछ सिनेरियो होगा, यानी जितना भी कचरा है यहाँ पर सैटेलाइट्स का वो सारा कचरा इस तरीके से हमारी पृथ्वी के आगे पीछे एक छल्ला बना देगा, एक रिंग बना देगा। तो हमें इसी स्पेस डेब्रिस या स्पेस जंक से हम लोगों को लड़ना है। उसके लिए ये जो वुडन सैटेलाइट है इसके ऊपर जो प्रॉपर टेस्टिंग है वो आज के समय पर की जा रही है। अब इस वुडन सैटेलाइट के कई सारे इंपॉर्टेंस भी हैं, जैसे सबसे पहले चीज़ तो ये थोड़ा सा एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, और एनवायरनमेंट फ्रेंडली के साथ साथ अगर आप देखोगे एक चीज़ और है, आपको पता होगा जो ये अंतरिक्ष के अंदर जब हम लोग यहाँ पर सैटेलाइट्स भेजते हैं, जब ये टूट जाती है, कचरा बन जाती है, तो कई बार ना हमारे पृथ्वी की साइड ये गिरना शुरू होती है। तो पृथ्वी की साइड जब गिरती है तो हमारी जो ओजोन लेयर है दोस्तों, उस ओजोन लेयर के ऊपर एल्यूमिनियम का एक बुरा इंपैक्ट पड़ता है, और वही ओजोन लेयर हमारे पृथ्वी को सीधा जो सूर्य की अल्ट्रावायलेट रेज है, जो हार्मफुल रेज होती है, उससे बचाती है। अब वही रेज सीधा ओजोन लेयर ही डैमेज हो रहा है उस एल्यूमिनियम से। तो दोस्तों यहाँ पर ये वाला जो सोल्यूशन है इसका भी एक निकल कर आएगा कि हाँ भाई जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, पहली बात तो यह एनवायरनमेंट को सपोर्ट बेसिकली यहाँ पर प्रोवाइड करवाएगी ये सैटेलाइट। दूसरी चीज़ दोस्तों ये भी होता है कि जब ये सैटेलाइट ऊपर से गिर रही होती हैं, ठीक है, इनकी कुछ हार्मफुल एक्सीडेंट्स भी नज़र आ सकते हैं। तो इसका भी सोल्यूशन ये है कि भाई हम जब हम लकड़ी की सैटेलाइट यूज़ करेंगे, अगर वो पृथ्वी की साइड में गिरना शुरू भी होती है तो ऊपर ही ऊपर में जल्द से जल्द वो जलकर ख़त्म हो जाएगी, राख में बदल जाएगी, तो नीचे गिरने का जो जितना भी डर है वो सब खत्म हो जाएगा। तो ये कुछ इसके इंपॉर्टेंस यहाँ पे बताए जा रहे हैं। और एक ऑब्वियस सी बात है, नया सा इनोवेशन भी रहेगा, कई सारी जानकारियाँ हमको आने वाले समय पर मिलेंगी भी। तो ये सारे एस्पेक्ट हैं जिसकी वजह से आज के समय पर जो वुडन सैटेलाइट है वो यूएसए का नासा और साथ ही साथ में जापान का जो JAXA है, जे ए एक्स ए नाम की जो उनकी स्पेस एजेंसी है, वो मिलकर काम कर रही हैं। और हो सकता है जल्दी यहाँ पर इसको लॉन्च किया जा सके, क्योंकि इसकी वजह से दोस्तों कहीं ना कहीं जो कचरा है, जो डेबरी है स्पेस के अंदर में, वो कम होगा। अब कचरा कम होगा तो उससे एक देखो एक डर बैठा हुआ है लोगों में, अब एक थ्योरी हमारे पास में केसलर सिंड्रोम की। केसलर सिंड्रोम क्या बोलता है? केसलर सिंड्रोम ये बोलता है कि जिस तरीके से, जिस गति से हम आज के समय पर अंतरिक्ष में सैटेलाइट्स को लॉन्च कर रहे हैं, सैटेलाइट्स की भीड़ इकट्ठी हो रही है, जो मलबा जमा हो रहा है, वो मलबा आने वाले समय पर एक ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट करेगा कि जितनी सैटेलाइट हमारी काम भी कर रही है ना, वो सब बर्बाद हो जाएंगी। कैसे भाई? आपस में देखो, जब सैटेलाइट टूट रही है ना और जो मलबा घूम रहा है, जो तैर रहा है, वो कई गुना ज़्यादा स्पीड से यहाँ पर तैर रहा होता है अंतरिक्ष में। अगर मान लो वो किसी सैटेलाइट के साथ में टकराया तो सैटेलाइट यहाँ पर क्रैश हो गई। जब वो सैटेलाइट फूटी तो उसके टुकड़े टूटे, टूटने के बाद वो किसी दूसरे सैटेलाइट को लग गए, ठीक है, फिर वो टूट गई, फिर वो टूटने के बाद किसी तीसरे सैटेलाइट को लग गए। तो इस तरीके से यहाँ पर सारे की सारी जो सैटेलाइट्स है वो बर्स्ट हो जाएंगी, सारी सैटेलाइट्स आपस में भिड़ जाएंगी, सब बेकार हो जाएगा। तो एक केसलर सिंड्रोम जैसी चीज़ भी हो सकती है बेसिकली यहाँ पर, ये भी एक पॉसिबिलिटी है। तो ऐसी चीज़ों को रोकने के लिए भी ये जो सैटेलाइट्स हैं, स्पेशली जो वुड की तैयार की जा रही हैं, वो हमारी हेल्प कर सकती हैं। अब देखेंगे आगे क्या-क्या और भी इनिशिएटिव्स आते हैं, क्या-क्या चीज़ें आती हैं, वो सब समय के साथ में डिस्कस किया जाएगा। बट अभी जो न्यूज़ है वो मैंने आपको यहाँ पर पढ़ा दी है।